Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Cardigan, koti, gents half sweater, gents full sweater, jacket, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और video को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए ये हमारा फ्रंट साइड है और देखिए फर्स्ट रो में पहला फंदा उतार लेंगे। ये देखिए आप बुन के भी उतार सकते हैं पहला फंदा, मैं बिना बुने ही उतार लेती हूँ। धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये दो फंदे हमने उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे। एक फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है, फिर धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदे एक साथ बुनने, तो तीन का एक कर लेंगे। ये देखिए ये बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे एक साथ बुनेंगे, ये तीन का एक कर लेंगे। फिर देखिए धागा अपनी साइड करेंगे और एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर धागा देखिए ऐसे पीछे ले जाके और आगे करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे एक साथ बुनेंगे, ये तीन का एक कर लेंगे। ये देखिए एक दो तीन, ये तीन फंदे हमने एक साथ बुनने हैं और तीन का एक कर लेना है। ये देखिए जो फंदे हमारे घट रहे हैं वो यहाँ पे देखिए ये जाली से बढ़ रहे हैं। एक फंदा ये बढ़ गया और एक फंदा यहाँ पे बढ़ जाएगा। फिर एक फंदा देखिए ऐसे बिना बुने उतारेंगे और देखिए ऐसे पीछे ले जाएंगे धागे को और फिर आगे करेंगे। तो देखिए हमारा यहाँ पे एक फंदा बढ़ गया। फिर देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, लास्ट का फंदा सीधा। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे फर्स्ट रो में हमने यही प्रोसेस रिपीट करते हुए अपनी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदे उल्टे आए हैं उनको हमने सीधा बुनना है। एक और दो, ये दो फंदे सीधे बुने, धागा अपनी साइड करेंगे। और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो एक फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम बैक साइड से उल्टा बुन के उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारे तीन फंदे पैटर्न के आ जाते हैं। ये देखिए एक, दो और तीन। तो पहले हमने ये तीसरे नंबर का फंदा बुन लेना है। पहले तीसरे नंबर का फंदा बुनेंगे, फिर देखिए ये फर्स्ट नंबर का फंदा बुन लेंगे और फिर हमने ये देखिए जो सेकंड नंबर का फंदा है उसको बुन लेना है। तो देखिए बैक साइड से भी हमारे ये तीन फंदों में पैटर्न आ गया। फिर देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम बैक साइड से उल्टा बुन के उतार लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो एक फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हमने बैक साइड से उल्टा बुन के उतारना है। अब देखिए ये हमारे पैटर्न वाले तीन फंदे आ जाते हैं। तो देखिए बैक साइड से भी इनमें पैटर्न आएगा। तो देखिए एक, दो और तीन। तो तीसरे नंबर का फंदा हम पहले बुनेंगे बैक साइड की तरफ से। फिर देखिए फिर हमने फर्स्ट नंबर का फंदा बुन लेना है। फिर देखिए फिर हम सेकंड नंबर का फंदा बुन लेंगे। तो देखिए बैक साइड से भी हमारा ये तीन फंदों में पैटर्न आ गया। यही प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सेकंड रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए रिपीट की एक रो, अब रिपीट की एक रो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। नेक्स्ट हमने तीन फंदे एक साथ बुने, ये तीन का एक कर लेंगे, ये तीन का एक किया।
फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा बिना बुने, धागा अपनी साइड, तीन फंदे एक साथ बुनेंगे, तीन का एक कर लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब बैक साइड से देखिए जो फोर्थ रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.